अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज के लेक्चर में हम चैप्टर सिक्स स्टार्ट करने जा रहे हैं binary number system and its operation. ये आपने छोटी क्लासेस में भी पढ़ा होगा binary number system binary number system पढ़ा हुआ है, बेस टू, बेस फाइव भी पढ़ा हुआ है, बेस एट भी पढ़ा हुआ है। आमतौर पे हम जो सिस्टम यूज़ करते हैं ज़ीरो से लेके जिसमें नाइन तक हमारे पास डिजिट होते हैं, उसकी बेस होती है ten. The system of numbers which we are using is known as decimal number system. जो हम आमतौर पे आम रूटीन में सिस्टम यूज़ करते हैं उसको डेसिमल नंबर सिस्टम बोलते हैं, और डेसिमल नंबर सिस्टम की बेस होती है ten. In decimal number system we use ten digits given as follows, zero से स्टार्ट करके nine. To express a number greater than nine but less than hundred in decimal number system we use a combination of two above mentioned digits, यानी कि नाइन से बड़ा कोई नंबर हो और हंड्रेड से छोटा हो, कोई सा भी नंबर हो, तो उसको हम रिप्रेजेंट करने के लिए, उसको एक्सप्रेस करने के लिए क्या करते हैं, इन्हीं में से कोई से दो, और जब हंड्रेड से अबव और थाउजेंड से बिलो हो तो इन्हीं में से कोई से तीन डिजिट्स उठा के उसको एक्सप्रेस करना होता है। ठीक है, जैसा कि देखें, let us consider the following examples. ये 23 है ना हमारे पास, 23 में अब हमें यहाँ पे ये भी पता होना चाहिए यूनिट्स टेंस, तो थ्री जो है वो यूनिट्स की जगह पे है और टू जो है वो टेंस की जगह पे है। तो इसमें इसका मतलब है कि थ्री यूनिट्स हैं और टू टेंस हैं। टू टेंस मीन्स के वन टेन और टू टेन मीन्स के ट्वेंटी, ठीक है ना। तो ट्वेंटी प्लस थ्री यानी कि ये टू टेंस हो गए और ये थ्री यूनिट्स हो गए, ठीक है। तो इसको उन्होंने किस तरीके से लिखा है, two multiply by ten plus three, यानी कि दो टेंस थे इसमें, ट्वेंटी थ्री के अंदर दो टेंस थे, ठीक है। तो आगे उन्होंने क्या किया, टू को टेन के साथ मल्टीप्लाई किया पावर वन, थ्री को टेन के साथ मल्टीप्लाई किया power zero, power zero means के वन होता है वो हमारे पास, ठीक है। इसी तरह से फोर ट्वेंटी थ्री है जब, तो इसका मतलब है कि यूनिट्स की जगह पे थ्री है, टेंस की जगह पे टू है और हंड्रेड्स की जगह पे फोर है। यूनिट्स टेंस हंड्रेड, इसका मतलब है कि इसमें फोर हंड्रेड्स हैं, यानी कि फोर को हम हंड्रेड के साथ मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई करेंगे, यानी कि हंड्रेड फोर टाइम्स है हमारे पास, हंड्रेड को फोर टाइम्स, टू, टू जो है वो टेंस जो है वो टू टाइम्स हैं और यूनिट्स जो हैं वो थ्री टाइम्स हैं। इसी तरह उन्होंने फिर यहाँ पे फोर हंड्रेड को ट्वेंटी में ऐड करके थ्री में ऐड कर लिया और हंड्रेड को फोर टाइम्स मल्टीप्लाई किया, फिर टेंस को टू टाइम्स मल्टीप्लाई किया और थ्री यूनिट इसमें ऐड कर दिए। और हर एक को क्या किया हुआ है, ये इस बात का मतलब ये होता है, टेन के साथ हर एक को मल्टीप्लाई करने का मतलब ये होता है कि जिस बेस में हम काम कर रहे होते हैं ना, उस बेस को हर नंबर के साथ आप मल्टीप्लाई करते हैं और राइट साइड से आप उसकी पावर्स लिखना शुरू करते हैं। ज़ीरो से स्टार्ट लेना होता है, zero power one power two power, फिर आगे चलता जाएगा three power four power five power, इस तरीके से काम करते हैं। तो जब हमने इस चैप्टर में जैसे कि बाइनरी नंबर को डिस्कस कर रहे हैं, तो जब हमने किसी भी डेसिमल नंबर को बाइनरी नंबर में कन्वर्ट करना होगा तो वही बात कि जिस जिस बेस में काम कर रहे हैं उस बेस के उस बेस के साथ हर नंबर को मल्टीप्लाई करना है। ये बेस टेन की बात हो रही है ना, अभी ये यूजुअल है सारा हमारा आम। बेस टेन के साथ हर नंबर को, जो जो हमारे पास एक नंबर लिखा हुआ है फोर ट्वेंटी थ्री, उसके हर डिजिट को, थ्री को, टू को, फोर को, उसके हर डिजिट को जिस बेस में काम कर रहे हैं उस बेस के साथ मल्टीप्लाई करके ऐड किया हुआ है। तो जब हमने डेसिमल सिस्टम से बाइनरी सिस्टम में जाना है तब हमने ये करना है कि हर नंबर को टू के साथ मल्टीप्लाई करके ऐड करना है और राइट साइड से उसकी पावर्स देनी शुरू करनी है। तो वो वही चीज़ फिर बनती है हमारे पास। देखिए ना, फोर टाइम्स हंड्रेड था, टू टाइम्स टेन था और थ्री यूनिट्स थे। तो four times hundred, two times ten और थ्री यूनिट। तो जब हमने इसको इस तरीके से लिखना है, हमने क्या करना है, बेस की बात हो रही है टेन की, तो हर डिजिट को फोर को, टू को, थ्री को, हर डिजिट को टेन के साथ मल्टीप्लाई किया, दरमियान में प्लस के साइन आते गए, राइट साइड से पावर्स लगाना शुरू की, तो हमारे पास एग्जैक्टली वही चीज़ बनती है, three units, two tens and four hundreds. इसी तरह ये देखें, nine thousand four hundred twenty three है, नाइन टाइम्स थाउजेंड होगा, फोर टाइम्स हंड्रेड होगा, टू टाइम्स टेन होगा, थ्री यूनिट्स होंगे। और इसके हर डिजिट को हम बेस टेन की बात कर रहे हैं तो हर डिजिट को ये देखें बेस टेन के साथ मल्टीप्लाई किया हुआ है और राइट साइड से उसके ऊपर पावर्स लगानी शुरू की हुई हैं। जब उसको सॉल्व करें तो यही चीज़ बनती है, three units, two tens, four hundred and hundred and nine thousands. ठीक है, तो ये आम यूजुअली हम जो बेस यूज़ करते हैं वो बेस टेन होती है। इस चैप्टर में हम बाइनरी यानी कि बेस टू यूज़ करेंगे। आगे जो है इसको आपने रीड आउट करके देख लेना है। Every number has been expressed in power of ten and their sum. Her number को पावर ऑफ टेन और उसके सम में एक्सप्रेस किया गया है। बाइनरी नंबर सिस्टम क्या चीज़ है? As we stated above,
अब मम्मा
binary number system है हमारे पास नंबर इन डेसिमल सिस्टम। देखें नंबर इन डेसिमल सिस्टम क्या है, zero one two three four five six seven eight nine. Corresponding number in binary system zero zero ही होगा, वन वन ही होगा। अब बाइनरी सिस्टम में बेस टेन में यानी कि डेसिमल में ज़ीरो से नाइन तक टोटल टेन डिजिट्स होते हैं हमारे पास।
मेरा तो नहीं आना।
जिस जो बेस होती है उतने हमारे पास नंबर होते हैं, लेकिन स्टार्ट ज़ीरो से करना होता है हमेशा। अब अगर डेसिमल सिस्टम है ना तो टेन डिजिट्स होंगे, स्टार्ट ज़ीरो से लेना है। और जब बाइनरी सिस्टम आता है तो टू डिजिट्स होंगे, जस्ट ज़ीरो और वन, और स्टार्ट ज़ीरो से लेना है। यानी कि जिस बेस की बात हो रही होती है ना उससे एक छोटे तक हमारे डिजिट्स स्टॉप हो जाते हैं।
बाइनरी डिजिट डेसिमल है तो ज़ीरो से नाइन, टेन से पीछे पीछे स्टॉप हो गया। और जब बाइनरी है तो ज़ीरो से वन, ज़ीरो और one. Just as we stated above that in binary number system we use two as base, so this number system involve only two digits, zero and. ये उन्होंने कन्वर्जन करके ज़ीरो से लेके नाइन तक के नंबर्स दिए हुए हैं। इनको हम खुद से कन्वर्ट करना सीखेंगे कि कैसे कन्वर्ट करना है। सो बाइनरी नंबर सिस्टम में हमारे पास सिर्फ दो डिजिट्स होते हैं, इन्हीं दो डिजिट्स के अंदर हमने काम करना होता है, ज़ीरो और वन, ठीक है। बाइनरी नंबर सिस्टम में two digits only. So conversions of number systems, conversion of decimal numbers into binary number. Decimal को बाइनरी में कैसे कन्वर्ट करना है, देखिए क्या किया। To convert a decimal number into binary number we go on dividing the given decimal number repeatedly by two. जिस बेस में आप लेके जाना चाह रहे हैं ना, आपने रिपीटेडली उस बेस के नंबर के साथ आपने डिवाइड करते जाना होता है। अगर आप डेसिमल से बेस टू में जा रहे हैं, आपने उस डेसिमल नंबर को रिपीटेडली रिपीटेडली टू के साथ डिवाइड करते जाना है। अगर आप बेस फाइव में जाना चाह रहे हैं, जैसा कि आपने पहले पढ़ा हुआ है, तो आप रिपीटेडली फाइव के साथ डिवाइड करते चले जाते हैं, ठीक है।
हम्म। तो नहीं
तो we get the remainder less than two until we get the remainder less than two. तब तक हमने रिपीटेडली डिवाइड करते जाना है टू के साथ जब तक कि रिमाइंडर लेस देन टू ना रह जाए। लेस देन टू यानी कि ज़ीरो या वन, ठीक है। To understand the procedure let us consider the following example.
मम्मा बंद कर दिया। मम्मा ये वाला गाना नहीं
Seven को देखें, हमने कन्वर्ट करना है बाइनरी सिस्टम में, तो जिस सिस्टम में कन्वर्ट करना होता है उस नंबर के साथ रिपीटेडली आपने डिवाइड करते जाना है। तो जिस सेवन को हम
नहीं होता ज़्यादा।
रिपीटेडली टू पे डिवाइड करते जाएंगे अनलेस कि हमारे पास रिमाइंडर रह जाए लेस देन टू। रिमाइंडर हमारे पास लेस देन टू रह जाए, लेस देन टू मीन्स या ज़ीरो या वन। तो टू थ्री ज़ार सिक्स, क्या रिमाइंडर है वन, सेवन है ना, तो सिक्स डिवाइड हो गए, वन रिमाइंडर रह गया। अगेन टू वन ज़ार टू, वन रिमाइंडर, ठीक हो गया। अब ये जो फाइनल फाइनल रिमाइंडर है ये लेस देन टू है, ठीक है ना, तो यहाँ पे हमने स्टॉप कर देना है। अब हमने क्या करना है कि यहाँ पे स्टॉप करने के बाद यहाँ से स्टार्ट करके ऊपर की तरफ जाते हुए हमने वैल्यूज़ को लिखना है, ठीक है। यहाँ से स्टार्ट करके ऊपर की तरफ जाना है। देखिए बुक पर जैसे उन्होंने आपको एरो के साथ भी समझाया हुआ है कि आपने इधर से स्टार्ट करना है, ऊपर की तरफ जाना है, तो इन वैल्यूज़ को लिख देना है। तो आप लिखेंगे कि सेवन जो था वो डेसिमल सिस्टम में था और इसी के इक्वलेंट बाइनरी सिस्टम में हमारे पास जो नंबर आया है वो है triple one, one one one, इसकी बेस है टू। बेस सेवन, बेस टेन में जिस नंबर को हम सेवन कहते हैं, बेस टू में वो नंबर ट्रिपल वन है, वन वन वन, ठीक है। इसी तरह नेक्स्ट हमारे पास नाइन्टी नाइन है।
रिपीटेडली टू के साथ डिवाइड किया हुआ है, जो रिमाइंडर बचते जाते हैं उनको लिखते जाते हैं। एंड पे फाइनल फाइनल जो रिमाइंडर है वो वन है, तो इधर से स्टार्ट लेके इधर तक लिख देते हैं। तो जो नंबर हमारे पास बेस टेन में नाइन्टी नाइन है वही नंबर बेस टू में जो है वो double one triple zero double one है, ठीक है।
ओके।
तो इसके बाद एक और एग्जांपल है, उसको आपने सॉल्व कर लेना है। इससे रिलेटेड एक्सरसाइज में जितने क्वेश्चंस होंगे उनको आपने सॉल्व कर लेना है, डेसिमल सिस्टम से बाइनरी सिस्टम में जाने वाले।
नहीं मैंने कहा मैं तेरी बात सुनना तुझे भाई पढ़ा दूँगा तुझे देखते हैं।
इसके बाद है जी conversion of a binary number to a decimal. Binary को डेसिमल में कैसे आपने कन्वर्ट करना है। जैसा कि हमने पहले देखा था चैप्टर स्टार्ट करते हुए कि जब डेसिमल नंबर्स लिखे हुए थे उन डेसिमल नंबर्स में हर डिजिट को टेन के साथ मल्टीप्लाई किया गया था और राइट साइड से उसकी पावर्स जो हैं वो ज़ीरो लेके अप टू जहाँ तक वो जाते हैं उनके लेके जाया गया था।
आप तंग कर रही हो। आप तंग कर रही हो। आप तंग कर रही हो। मैं मैं दोबारा पढ़ाता हूँ फिर तुझे। मैं पढ़ाता हूँ।
अब हमने जब जब बाइनरी सिस्टम में हम आ गए हैं, बाइनरी नंबर को डेसिमल में कन्वर्ट करना है तो हमने वही काम करना है, क्योंकि बाइनरी है नंबर तो बाइनरी है तो इसलिए बेस टू है, टू के साथ हर डिजिट को मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। इससे रिलेटेड एक एक्सरसाइज में से कोई क्वेश्चन करते हैं जी। फर्स्ट हमारा सेक्शन है सेक्शन टू का। सेक्शन वन बहुत इजी सा है, ये सारे छोटे छोटे क्वेश्चन है, जब चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा तो आप ये सारा का सारा सॉल्व कर सकेंगे। फर्स्ट पोर्शन है सेक्शन टू का, change the following decimal number to their equivalent numbers in binary system. ये काम अभी हमने किया है, डेसिमल को बाइनरी में कन्वर्ट करना। अब जो है convert the following binary number into decimal, binary को डेसिमल में कन्वर्ट करना है तो हम ये एफ वाला पार्ट देख लेते हैं कैसे करेंगे। स्टेटमेंट है क्वेश्चन नंबर थ्री के सेकंड पार्ट का फर्दर एफ है हमारे पास, one double zero triple zero one, इसकी बेस है टू और हमने इसको कन्वर्ट करना है डेसिमल में। देखें जी क्या इसका प्रोसीजर होगा। बाइनरी है, बेस टू है, तो हम क्या करेंगे, इसके हर डिजिट को टू के साथ मल्टीप्लाई करते जाएंगे, दरमियान में प्लस का साइन आता जाएगा। One triple zero double zero one base two is equals to one multiply by two plus zero multiply by two, इसमें मौजूद सब डिजिट्स को टू के साथ मल्टीप्लाई करते जाना है। Zero multiply by two plus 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 one multiply by two. इस तरह से मल्टीप्लिकेशन करने के बाद और सब में दरमियान में जो है वो प्लस का साइन आता जाएगा। अब हमने राइट साइड से इसकी पावर्स टू के ऊपर पावर्स लगाना शुरू करनी है जहाँ तक वो चली जाए। ज़ीरो ज़ीरो से स्टार्ट लेना है हमेशा। One two three four five six, ठीक हो गया। अब आपने इन सबको सॉल्व करते जाना है और एंड पे फाइनल फाइनल जो आपका आंसर होगा वो डेसिमल नंबर होगा उसके equivalent. One multiply by sixty four, zero zero किसी के भी साथ मल्टीप्लाई होगा, टू की पावर फाइव थर्टी टू होता है तो ज़ीरो इसके साथ मल्टीप्लाई होगा तो ज़ीरो हो जाएगा। ज़ीरो अगेन ज़ीरो, अब फाइव टाइम्स ज़ीरो ही होंगे क्योंकि ज़ीरो जिसके साथ भी मल्टीप्लाई होगा सबको ज़ीरो कर देगा और लास्ट वाला हमारे पास आ जाएगा वन और टू की पावर ज़ीरो, किसी भी नंबर की पावर ज़ीरो हो वो वन होती है, आपको पता है। तो सिक्सटी फोर प्लस वन क्या आ गया, सिक्सटी फाइव। अब one triple zero double zero one जो कि बेस टू में हमारे पास नंबर था, इसका इक्विवेलेंट बेस टेन में सिक्सटी फाइव है, ठीक है। इस तरीके से हमने बाइनरी से डेसिमल में जाना है। इस तरीके से बाइनरी से बाइनरी से डेसिमल में जाएंगे तो एक्सरसाइज में हमारा सेकंड पोर्शन है convert the following binary numbers into decimal numbers, ये सारे आपने कर लेने हैं, ठीक है। इसके बाद वापस आ जाएं, नेक्स्ट क्या टॉपिक है, conversion of a binary into decimal, ये हमने देख लिया। ये एग्जांपल्स भी सारी आपने करनी है। ये जो है वो ये देखें इस तरीके से सारा किया हुआ है, सारे डिजिट्स को टू के साथ मल्टीप्लाई करके राइट साइड से उसकी पावर ज़ीरो से जहाँ तक वो जा सके टू की पावर्स लेनी है और उसको सॉल्व कर लेना है। अच्छा जी, इसके बाद है फ्रैक्शन। अगर कोई डेसिमल नंबर फ्रैक्शन में होगा तो कैसे आपने उसको बाइनरी में कन्वर्ट करना है, ठीक है। फ्रैक्शन में होगा तो क्या करना है उसके लिए देखें, हमारे पास है सेवन बाई एट। आपने सबसे पहले क्या करना है, सेवन और एट को सेपरेट सेपरेट बाइनरी में कन्वर्ट कर लेना है। उसके बाद जैसे ये डिवीजन हुई हुई है उसी तरह से उनको डिवाइड करना है, जो आंसर आएगा वो आपका उसके इक्विवेलेंट बाइनरी होगा। अब देखें ये बेस टेन है, आप पहले इसको सेपरेट सेपरेट कर लें दोनों को, रिपीटेडली टू से डिवाइड करना है, two three ज़ार six one remainder, two one ज़ार टू वन रिमाइंडर, क्या आ गया ट्रिपल वन बेस टू किसके इक्वल था ये सेवन बेस टेन में था ये।
अब आप सेपरेटली एट को कर लें। Two four are eight, zero remainder, two two are four, zero, two one are two, zero. तो क्या बन गया? एट जो है वो हमारे पास इक्विवेलेंट आ गया वन ट्रिपल ज़ीरो के। अब जैसे सेवन एट से डिवाइड हुआ हुआ था, इसी तरह आपने सेवन के इक्विवेलेंट बाइनरी नंबर और एट के इक्विवेलेंट जो बाइनरी नंबर आया था उसको डिवाइड कर लें आपस में, triple one divided by one triple zero, zero point triple one. ये आपका सेवन बाई एट के इक्विवेलेंट बाइनरी नंबर आ गया। फ्रैक्शन में इस तरीके से आपने करना है, ठीक है। इससे रिलेटेड एक एग्जाम्पल है और एक्सरसाइज में क्वेश्चंस जो हैं उनको देख लेते हैं। फ्रैक्शन से रिलेटेड एक्सरसाइज में कोई क्वेश्चन नहीं है आपके पास, ये बस एग्जाम्पल्स ही थी। चलें ठीक है, नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है conversion of a binary number in fraction to a decimal number. अब फ्रैक्शन में जो हमारे पास बाइनरी नंबर होगा उसको डेसिमल में कैसे करना है? फ्रैक्शन में या डेसिमल पॉइंट में एक ही बात होती है ना। अब ये डेसिमल पॉइंट में है हमारे पास, ठीक है, इसको डेसिमल नंबर में कैसे करना है, पॉइंट वाले बाइनरी नंबर को डेसिमल में कैसे करना है उसको देखें आप। एक्सरसाइज से कोई क्वेश्चन लेते हैं, एग्जाम्पल्स आपके सामने सॉल्व नहीं है तो आप कर ही लेंगे। एक्सरसाइज से कोई क्वेश्चन देखते हैं। एक्सरसाइज में क्वेश्चन नंबर थ्री का जो थर्ड पार्ट है, convert the following binary number into equivalent decimal number, उसमें दो पार्ट्स हैं ए और बी। इनमें से बी पार्ट मैं करवा देती हूँ, ए आप खुद कर लेंगे, ठीक है। स्टेटमेंट है हमारे पास क्वेश्चन नंबर थ्री का थर्ड एंड फर्दर उसका B, triple one zero double one, triple one zero double one point one double zero one one,
हल्का सा है इसमें। okay okay पीछे करो इसको।
ठीक है।
इसको पीछे करो। फोर लिखो। सेवन लिखो।
अच्छा जी, अब आपने डेसिमल पॉइंट वाले बाइनरी नंबर को डेसिमल नंबर में कैसे कन्वर्ट करना है।
थ्री ज़ीरो वन
सबसे पहले तो आपने वही करना है कि बिल्कुल उसी तरीके से हर डिजिट को टू से मल्टीप्लाई करते जाना है, ठीक है, लेफ्ट साइड से स्टार्ट करके।
फिर काटेंगे।
One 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 zero one one point one zero zero one one base two में is equal to one multiply by two plus one multiply by two plus one multiply by two plus zero multiply by two plus one multiply by two plus one multiply by two. अब यहाँ से आगे डेसिमल पॉइंट के बाद वाला शुरू हो रहा है, आप यहाँ हल्का सा लगा लें ताकि आपको याद रहे, वरना वो ये नहीं है कि हमने कोई डेसिमल लगाना है यहाँ पे, कुछ भी नहीं करना। अच्छा, one multiply by two plus one multiply by two, या वैसे ही याद रख लें, बेहतर है आप वैसे ही याद रखें। Plus zero multiply by two plus zero multiply by two plus one multiply by two plus one multiply by two, सबको आपने टू के साथ मल्टीप्लाई कर लिया। अब जहाँ पे पॉइंट था उससे पीछे जो नंबर है, जो हमारा मेन नंबर होता है डेसिमल पॉइंट से पहले, वो मेन होता है, पॉइंट के बाद वाले जो हैं वो इतने इंपॉर्टेंट नहीं होते। डेसिमल पॉइंट से पहले वाला मेन है, वो है one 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 zero one one, यहाँ तक है। तो इधर से आप स्टार्ट करें बिल्कुल उसी तरीके से जैसे ज़ीरो से वैल्यू देना शुरू करते हैं, पावर देना शुरू करते हैं, ज़ीरो टू को पावर देना, zero one two three four five. ये जो अंडरलाइंड नंबर है, मेन नंबर डेसिमल पॉइंट से पहले वाला, ये वो हो गया। इसके बाद जो डेसिमल पॉइंट के बाद वाला नंबर है उसमें आपने क्या करना है, ज़ीरो से अब इस तरफ आना है, तो फर्दर आपने नेगेटिव वन स्टार्ट कर देनी है। Powers negative one, negative two, negative three, negative four, negative five, ठीक है, इस तरीके से। अब देखें अब क्या करना है, टू की power five thirty two, one multiply by thirty two plus two की power four sixteen, one multiply by sixteen plus two की power three eight, one multiply eight plus two की power two four, but zero से मल्टीप्लाई हो रहा है ज़ीरो हो जाएगा, plus one multiply by two की पावर वन यानी कि वन मल्टीप्लाई बाय टू। इसके बाद वन की पावर टू की power zero, one multiply by one. अब आगे नेगेटिव, तो नेगेटिव में आपने ये करना है कि ये जो टू है, टू की पावर माइनस वन है, अगर आप इसको नीचे शिफ्ट कर देंगे तो पावर नीचे जाके पॉजिटिव वन हो जाएगी, ठीक है। जो तो ज़ीरो हो रहे हैं उनको ज़ीरो कर दें, नेक्स्ट वाला ज़ीरो है, उसके बाद भी ज़ीरो है, उसके बाद भी ज़ीरो है, नहीं टू ज़ीरोज़ हैं, और उसके बाद इसकी बारी आ जाती है। टू की पावर माइनस फोर है, टू की पावर को नीचे ले जाए, नीचे जाके पॉजिटिव फोर हो जाएगी। टू की पावर माइनस फाइव है, उसे नीचे ले जाए, नीचे जाके पॉजिटिव फाइव हो जाएगी, ठीक हो गया। अब आपने इनको सॉल्व कर लेना है सबको।
Thirty two plus sixteen plus eight plus two plus one plus one by two plus one by two की power four sixteen plus one by two की पावर फाइव थर्टी टू। ठीक हो गया। अब इन सबको पहले ऐड कर लें। Thirty two plus sixteen plus eight plus two plus one, this is fifty nine plus one by sixteen plus one by thirty two.
कर दिया।
LCM ले लें, सॉल्व कर लें। थर्टी टू एलसीएम आएगा, सॉल्व करेंगे eighteen hundred eighty eight plus two plus one, this is eighteen hundred ninety one divided by
बताएं इसमें से कौन सी गाड़ी ऐसी हुई है?
ये
thirty two. ठीक है,
ये कौन सी गाड़ी आई?
अब इसको अगर फर्दर डिवाइड करते हैं तो हमारे पास आ जाता है fifty nine point zero nine three seven five.
हाँ जी।
ठीक है,
इसमें से कार कौन सी है? ये तो नहीं, ये तो ट्रक है।
नहीं होती
तो ये आपकी कन्वर्जन हो गई डेसिमल पॉइंट वाले बाइनरी नंबर को जब हमने कन्वर्ट करना है डेसिमल नंबर सिस्टम में।
नहीं होती।
ठीक है, अच्छा जी, दो ही इससे रिलेटेड एग्जांपल्स थी और दो ही इससे रिलेटेड क्वेश्चंस हैं। इसके बाद है जी conversion of
बोट किधर है? hmm, hmm,
a decimal number in fraction to a binary number. जब डेसिमल नंबर पॉइंट में होगा तो उसको फ्रैक्शन में या पॉइंट में, तो उसको कैसे लेके जाना है बाइनरी नंबर में।
ट्रेन किधर है? ट्रेन ट्रेन ये ये
ये थोड़ा लेंथी प्रोसेस है, इस प्रोसेस की सारी डिटेल्स हम नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे।
हाँ और
आज के लेक्चर में आपका काम इतना ही था।
बोट किधर है? बोट।
आपने तीन चीज़ें पढ़ी हैं। First of all
hmm,
decimal number को बाइनरी में कन्वर्ट करना, ये आपका होमवर्क है।
ट्रैम किधर है? ट्रैम, ये tram.
फिर बाइनरी को डेसिमल में कन्वर्ट करना, ये आपका होमवर्क है। और फिर डेसिमल पॉइंट वाले पॉइंट वाले बाइनरी को डेसिमल नंबर सिस्टम में कन्वर्ट करना।
Train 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 train.
क्वेश्चन नंबर थ्री के फर्स्ट थ्री पार्ट्स आपका होमवर्क है। नेक्स्ट जो है डेसिमल पॉइंट वाले डेसिमल नंबर को बाइनरी सिस्टम में कैसे कन्वर्ट करते हैं, ये थोड़ा लेंथी है, इसको हम नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे।
ओए बच
और उसके बाद जो है वो यूजुअल ऑपरेशंस है बाइनरी नंबर सिस्टम से रिलेटेड हमारे पास।
ट्रैम सही ट्रैम। हाँ।
तो आज के लेक्चर में आपने इतना ही करना है।